नमस्कार, जय हिंद। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर से मैं राधेश्याम शर्मा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज दिनांक 22 मई सोमवार है और हम बात करेंगे राजस्थान में आगामी दिनों में एक और नए सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ की। सबसे पहले यदि वर्तमान तापमान कंडीशन पर नज़र डालें तो लगातार पिछले दो तीन दिनों से राज्य के कुछ भागों में हीट वेव यानी लू की परिस्थिति बनी हुई थी। पिछले 24 घंटों में पश्चिमी राजस्थान के कुछ भागों में टेम्परेचर 45 डिग्री सेल्सियस से ऊपर रिकॉर्ड किया जा रहा था। आज यदि देखें तो ज़्यादातर स्थानों पर तेज़ हवाओं का प्रभाव है और तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस की हल्की गिरावट भी देखने को मिल रही है। अब बात करें यदि आगामी दिनों के मौसम पूर्वानुमान की तो एक नया पश्चिमी विक्षोभ अगले 24 से 48 घंटों के दौरान उत्तर पश्चिमी भारत सहित राजस्थान के कुछ भागों के ऊपर सक्रिय होने की प्रबल संभावना है। इस सिस्टम का असर अगले 24 घंटों में ही कुछ भागों में आंधी और बारिश के रूप में देखने को मिलेगा, यानी 23 मई से ही पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर बीकानेर संभाग के कुछ भाग, वहीं पूर्वी राजस्थान के जो उत्तरी भाग है, विशेष रूप से जयपुर, भरतपुर और कुछ आसपास के इलाकों में आंधी, मेघगर्जन और कहीं कहीं तेज हवाओं के रूप में देखने को मिलेगा। इस सिस्टम का असर दिनांक 24, 25 और 26 मई को सर्वाधिक रहने की प्रबल संभावना है। यानी आप देखेंगे कि 48 घंटों बाद इस सिस्टम के और तीव्र होने और जो आंधी बारिश की जो गतिविधियाँ हैं उसमें और बढ़ोतरी होने की संभावना है। यानी कुल मिलाकर अगले 48 घंटों बाद राज्य में आंधी, तेज हवाएँ और बारिश का प्रभाव रहेगा और आगामी जो दिनों में इस सिस्टम की वजह से तापमान में आप देखेंगे दो से चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट होने की प्रबल संभावना है। आगामी दिनों में मौसम पूर्वानुमान के मद्देनजर मौसम केंद्र जयपुर ने आज एक विशेष प्रेस विज्ञप्ति भी जारी की है। विस्तृत विवरण इस प्रेस विज्ञप्ति में दिया गया है, आप देख सकते हैं। फिलहाल यदि देखें सैटेलाइट पिक्चर में तो केवल जो साउथ ईस्ट राजस्थान के कुछ भागे भाग हैं, कोटा संभाग, वहीं उत्तर पूर्वी राजस्थान के जो भरतपुर संभाग के भागों में भी फिलहाल कुछ इलाकों में छुटपुट थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी रिकॉर्ड हो रहा है। इसके अलावा राजस्थान के जो वेस्ट वेस्ट पश्चिम दिशा में यदि बात करें, पाकिस्तान और एडजॉइनिंग एरिया में भी कुछ इलाकों में फिलहाल थंडर एक्टिविटी डेवलप हो चुकी है। बात करें यदि जिलावार चेतावनी की तो आप देखिए कि दिनांक 23 मई को यानी अगले 24 घंटों बाद पश्चिमी राजस्थान के जो जोधपुर संभाग के इलाके हैं, विशेष रूप से जैसलमेर, वहीं बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू और जो शेखावाटी का जो पूरा बेल्ट है यानी झुंझुनू, सीकर, चूरू और आसपास के इन जिलों में अगले 24 घंटों बाद यानी 23 मई को दोपहर बाद या शाम के समय थंडरस्टॉर्म, डस्ट स्टॉर्म, तेज हवाएँ देखेंगे तो 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा तक की रिपोर्ट हो सकती है। वहीं पूर्वी राजस्थान के जयपुर संभाग के भी कुछ भागों में 23 मई को इस सिस्टम का असर आंधी बारिश के रूप में देखने को मिल सकता है। शेष भागों में यदि देखें तो ज़्यादातर वो इलाके जहां ग्रीन कलर में दिखाए गए हैं, यहाँ पर बहुत एडवर्स वेदर होने की संभावना नहीं है। अब देखिए 24 मई को यदि देखें तो उत्तर पश्चिमी राजस्थान यानी बीकानेर संभाग के जो जिले गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू और जो बीकानेर है, इन चार जिलों में इस सिस्टम का ज़्यादा असर हो सकता है। यानी जो आंधी या अंधड़ बारिश की जो गतिविधियां हैं वो ज़्यादा इंटेंस रहेंगे, ज़्यादा तीव्र रहने की संभावना है। हवा की गति कहीं कहीं 40 से 50 और जो तेज झोंके हैं वो 60 किलोमीटर पर आवर के भी रिपोर्ट हो सकते हैं। इस दौरान डस्ट स्टॉर्म यानी अंधड़ भी रिपोर्ट हो सकता है। वहीं येलो कलर में जो डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ दिखाए जा रहे हैं यानी जैसलमेर, जोधपुर, नागौर, जयपुर संभाग और भरतपुर, अजमेर संभाग के कुछ भागों में यहाँ पर भी 24 मई को इस सिस्टम का असर आंधी बारिश के रूप में देखने को मिलेगा। बारिश की यदि बात करें तो चूंकि अरब सागर की खाड़ी से हवाओं के साथ सफिशिएंट मॉइस्चर भी सप्लाई हो रहा है, तो आप देखेंगे 24-25 मई को बारिश का अमाउंट भी कुछ स्थानों पर बढ़ा हुआ रहेगा, यानी मध्यम दर्जे की बारिश रिपोर्ट होगी। कुछ स्थानों पर 20 से 40 एम एम के आसपास भी रेनफॉल रिपोर्ट हो सकता है। बात करें यदि 25 मई को तो आप देखिए कि एक बार फिर से ज़्यादातर इलाकों में फिर से थंडरस्टॉर्म, तेज हवाएं, डस्ट स्टॉर्म और जो बारिश का जो दौर है वो जारी रहेगा। अब यदि देखें 25 मई को जो जो ऑरेंज कलर की जो वार्निंग दी गई है मूल रूप से शेखावाटी क्षेत्र के लिए, यानी बात करें यदि जिलावार चूरू, झुंझुनू, सीकर, इसके अलावा नागौर और जयपुर जिलों में दिनांक 25 मई को इस सिस्टम का सर्वाधिक असर रहने की संभावना है। 26 मई को भी आंधी बारिश की गतिविधियां जारी रहेगी, हालांकि इंटेंसिटी में कुछ कमी होने की संभावना है। और जो राजस्थान के जो उत्तरी भाग हैं, विशेषकर पंजाब और हरियाणा से लगने वाले इन जिलों में थंडरस्टॉर्म और आंधी बारिश की गतिविधियां जारी रहेगी। आगामी दिनों के आ, आ, मौसम पूर्वानुमान के मद्देनज़र विशेष रूप से किसान भाइयों के लिए ये सलाह दी जाती है कि आंधी बारिश से होने वाले नुकसान से बचने के लिए कृपया सुरक्षित उपाय अपने स्तर पर लेवें। विशेष रूप से यह देखा जाता है कि जब तेज अंधड़ आता है तो कुछ स्थानों पर सोलर पैनल्स आदि को नुकसान होता है, कुछ जगह पे खुले आसमान में रखे हुए अनाज में भी भीगने से नुकसान की रिपोर्टें मिलती है। तो ऐसी परिस्थिति में समय रहते समुचित उपाय लेवें। और अधिक जानकारी के लिए कृपया मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर से जुड़े रहें। धन्यवाद।